So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त bhasker verma, लेके आया हूं HTML सीरीज़ की एक और वीडियो। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो रहने वाला है quotation एंड citation के बारे में, ठीक है। ये टॉपिक आपका Article राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। HTML के अंदर जब आप Article राइटिंग करते हैं, जो, अ, स्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से सेक्शन का पार्ट होता है, ठीक है। तो जो टैग्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो काफ़ी काम आने वाले हैं आपके, अगर आप Article राइटिंग या ब्लॉग राइटिंग करते हैं, ठीक है। Quotation एंड citation आज का जो है टॉपिक रहने वाला है। तो कल जो मैंने करवाया था तो वो टॉपिक आपको स्ट्रक्चर के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है, जिसके अंदर हेडर और नेविगेशन पार्ट, देन उसके बाद आपका था सेक्शन पार्ट, देन उसके बाद था आपका फुटर पार्ट, ठीक है। ये हमने कल कवर किया था। तो आज जो है हम Article राइटिंग के बारे में आपको थोड़ा सा कुछ टैग्स के बारे में आपको बताने वाले हैं। तो Article राइटिंग के अंदर आप Article जो है टैग के बीच में आप उसे लिख सकते हैं, ताकि जो कोड करने वाला है उसे समझ में आ जाए कि यहाँ पे Article राइटिंग हो रही है। तो सेक्शन पार्ट के अंदर हम <clears throat> मान लीजिए कोई भी पैराग्राफ ये पेस्ट कर दिया हमने, ये पैराग्राफ मैंने एक वेबसाइट से उठाया था। तो आप मान लीजिए इसे आप एक पैरा यानी पी टैग के बीच में आप इसे डाल दीजिए एक बार के लिए, ठीक है। ये आपने पेस्ट कर दिया एक पैराग्राफ के बीच में। वेब पेज को लोड करता हूँ, दिखाता हूँ किस तरीके से आपको ये दिखेगा। ये आपका नॉर्मल सा पैराग्राफ जो है वेबसाइट के अंदर आ गया, ठीक है। अब मान लीजिए इसके अंदर, इस Article के अंदर बहुत से पॉइंट्स ऐसे होंगे जो शॉर्ट फॉर्म में होंगे, बहुत से पॉइंट्स ऐसे होंगे जो कुछ स्पेशल मीनिंग रखते होंगे या बहुत एक, अ, इम्पोर्टेंस रखते होंगे आपके Article या ब्लॉग के अंदर, ठीक है। तो कुछ चीज़ों को कोट्स के अंदर आप लेना चाहते हैं तो किस तरीके से लेंगे, तो कोट्स के अंदर लेने के लिए आप जो है q tag का यूज़ करेंगे और कंटेंट में उस पार्ट को रख देंगे जिसे आप कोट्स के बीच में चाहते हैं। मान लीजिए मुझे इस पैराग्राफ के अंदर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है इस पूरे पैराग्राफ के अंदर, क्योंकि ये HTML के बारे में ही है, ठीक है। और पहली लाइन में लिखा है कि HTML stands for hyper text markup language, यानी HTML की full form hyper text markup language है, ठीक है। तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है एक इंपॉर्टेंस रखता है इस पूरे Article के अंदर। तो आपने उसको क्या किया, q tag के बीच में रख दिया, जिसका क्या इफेक्ट पड़ेगा कि वो डबल कोट्स के अंदर आपका <clears throat> आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो इस तरीके से आप किसी भी चीज़ को, किसी भी वर्ड लाइन को आप कोट्स के बीच में ला सकते हैं, ठीक है। अब एक दूसरा तरीका, मान लीजिए आपको इस Article के अंदर नहीं बताना HTML की फुल फॉर्म क्या है, तो आप दूसरे तरीके से कि अगर कोई जानना चाहे वेब पेज के ऊपर कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, आपको Article में ना लिखना हो, तो वो किस तरीके से हो सकता है। तो कोट्स वाला पार्ट मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ये तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये H T M L stands for, ये मैं हटा ही देता हूँ पूरा। तो पहली लाइन पूरी गायब हो गई जिसके अंदर HTML का मतलब बताया हुआ था आपको कि HTML क्या होता है, ठीक है। तो अब सीधा सीधा आ गया H T M L is the standard markup language, ठीक है। अब ये इन्होंने HTML के बारे में बताना शुरू कर दिया, बट इसकी एब्रीविएशन कहीं भी नहीं है। तो आपको किस तरीके से आप वेब पेज के ऊपर क्या इन्फॉर्मेशन किस तरीके से आप डालोगे कि अगर किसी को पता करना हो कि HTML की फुल फॉर्म क्या है, बजाय दूसरी टैब में जाके सर्च करने के, तो किस तरीके से आप बता सकते हो। तो उसके लिए एक टैब का यूज़ होता है ए बी बी आर, ठीक है। ए बी बी आर टैग का यूज़ होता है जिसमें आप ओपन करेंगे एंड क्लोज करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये मैंने इसको काट दिया बाय मिस्टेक, टाइटल। अब यहाँ पे आप वो फुल फॉर्म दे सकते हैं जो आप देना चाहते हो। मान लो आपने HTML की फुल फॉर्म बताई है कि HTML की एब्रीविएशन क्या है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो आप इसका जो कंटेंट है उसके अंदर हाइपर टेक्स्ट HTML को पेस्ट कर देंगे और जो टाइटल है उसके अंदर उसकी फुल फॉर्म पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप वेब पेज के ऊपर फुल फॉर्म बता सकते हो। और ये दिखेगा कैसे वेब पेज के ऊपर, ये देखिए वेब पेज पे जाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, आपको कुछ नज़र आ रहा है? HTML के नीचे डॉटेड लाइन आई हुई है और बाकी पहरा ऐसे का ऐसे है। ये डॉटेड लाइन क्यों आई है और सिर्फ HTML पे क्यों आई है? क्योंकि हमने जो एब्रीविएशन है उसका कंटेंट HTML को ही बनाया है, इसलिए सिर्फ HTML के ऊपर डॉटेड लाइन आई है। और इसका इफेक्ट क्या होगा टाइटल का? इसका इफेक्ट ये होगा कि जैसे ही आप इसके ऊपर होवर करेंगे कर्सर को, ये देखिए उसकी फुल फॉर्म आ जाएगी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। इस तरीके से आप फुल फॉर्म्स बता सकते हैं और बहुत सी चीज़ें बता सकते हैं। मान लीजिए एक ये तरीका भी है कि किसी बुक का नाम आपने दे दिया, अगर उसके राइटर का नाम आपको पता करना है, ठीक है, तो आप राइटर का नाम दे सकते हैं। मान लो आपने किसी भी एक्स वाई जेड बुक का नाम लिख दिया, एक्स वाई जी, ठीक है, अब उसके राइटर का नाम आप यहाँ पे दे सकते हो। ये एक तरीका है, वैसे ये वे नहीं है स्टैंडर्ड, क्योंकि ये सिर्फ एब्रीविएशन और उसके टाइटल के बारे में है। बट ये एक दूसरा वे है, आपको अगर उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी हो एक्स वाई जेड के बारे में, तो एक्स वाई जेड के बारे में जो आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी है तो आप इस तरीके से कुछ भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं। सेव करेंगे, पेज पे जाएंगे, रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए X Y Z is the standard markup language कुछ भी लिखा हुआ है, एक्स वाई जी के ऊपर जाएंगे तो जो भी आपने टाइटल में चीज़ें लिखी हुई हैं वो आप इस तरीके से डिस्प्ले करा सकते हैं। ये सेकंड वे है कि चीज़ों के बारे में एक्स्ट्रा आपको कुछ जानकारी देनी है, आपको Article में नहीं लिखना, बट उसके साथ किसी तरीके से बाउंड उस चीज़ को करना है, उस चीज़ को बांधना है उसके साथ, तो इस तरीके से आप बांध सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम वापस से HTML लिख देंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो हमने दो इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर कर ली हैं, एक है एब्रीविएशन किस तरीके से बताते हैं हम अपने Article के अंदर, ब्लॉग के अंदर, दूसरा कोट के अंदर कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो अब तीसरी चीज़ जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, मान लीजिए आप किसी दूसरी वेबसाइट से कोई ब्लॉग उठाते हैं या कोई पैराग्राफ उठाते हैं या किसी राइटर का आप कोई कोट उठाते हैं, ठीक है, तो आप किस तरीके से अपने वेब पेज के अंदर, अपने ब्लॉग के अंदर आप उसे दिखाते हैं, तो उसका यही तरीका होता है। मान लो मैं आपको यही वेब पेज, हाँ मैं इसको ना इसी पैराग्राफ को उठा के उसके अंदर आपको डाल के दिखा देता हूँ। मान लो मैंने ये डाल दिया पूरा का पूरा एब्रीविएशन को, मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। अब ये सिंपल सा एक पैराग्राफ हो गया अपना। तो इसको पैराग्राफ ब्रेक डाल देता हूँ ताकि बीच में थोड़ा स्पेस आ जाए। एक बार आपको डिस्प्ले करा देता हूँ। ये सिंपल सा मैंने दूसरा पैरा ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है, कर दिया दूसरा पैरा ऐड। अब बात आती है कि जब आप दूसरे किसी ब्लॉग को यहाँ पे दिखाते हैं, किसी दूसरी वेबसाइट से कोई इन्फॉर्मेशन है, किसी और राइटर की चीज़ आप यहाँ पे अपने ब्लॉग पे या अपने Article के अंदर दिखाना चाहते हो, उसको दिखाने का तरीका क्या होता है, उसको पैराग्राफ से हटा के आप यहाँ पे लिखेंगे ब्लॉक कोट, ठीक है, ब्लॉक कोट लिखेंगे, पूरे के पूरे पैरे को उठाएंगे, ठीक है, ये पैराग्राफ हम यहाँ से हटा देते हैं और पूरे के पूरे ब्लॉक कोट के अंदर उसे आप डाल देंगे पूरे पैराग्राफ को, ठीक है। जो भी आप किसी दूसरे वेबसाइट से, किसी दूसरे ब्लॉग से, किसी दूसरे राइटर की आप इंफॉर्मेशन आप ले रहे हो कहीं से, ये देखिए आपको नज़र आ रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको ब्लॉक कोट के अंदर डालेंगे, ये इस तरीके से हमें नज़र आएगा। इस पूरे के पूरे पैरा से ये पैरा अलग नज़र आ रहा है, ये Article अलग नज़र आ रहा है, क्योंकि हमने इसे ब्लॉक कोट में डाला है। और जहाँ से हमने इस Article को, इस ब्लॉक को, इस पैरे को उठाया है, वहाँ पे आप इसका रेफरेंस देंगे साइट करके, सी I T E आपने कर दिया और उसके अंदर आपने इसका रेफरेंस डाल दिया, इसकी वेबसाइट का नाम। हालांकि ये वेब पेज पे आपको डिस्प्ले नहीं होगा, ठीक है, बट स्टिल जो बंदा कोड कर रहा है या जो इसको देख रहा है, ठीक है, इस कंटेंट को राइट कर रहा है, उसने यहाँ पे डाल दिया कि मैंने ये चीज़ यहाँ से उठाई है। और आपको अगर इसका रेफरेंस भी देना हो साथ में, तो इसका रेफरेंस किस तरीके से आप दोगे, सॉरी, ठीक है, साइट करके आप इसका रेफरेंस देते हो। जैसे मान लो आपने राइटर का नाम लिखा है साइट करके, या कुछ भी आपने इसकी बुक का नाम लिख दिया जहाँ से आपने ये उठाया है, ठीक है। This blog is taken from X Y Z book, यहाँ पे नाम लिख दो कुछ भी, ए बी सी, बुक का नाम आपने दे दिया, ठीक है। अब आपने इसको एक तरीके से साइट कोट्स, आपने cite tag का यूज़ करके इसके अंदर एलिमेंट जो है पूरा का पूरा आपने आ, उसको रेफ़र करने के लिए आपने दिया है कि मैंने ये जो चीज़ है ये यहाँ से उठाई है, ठीक है।
ये देखिए this blog is taken from इस बुक से और इस बंदे की बुक से हमने ये जो पूरा का पूरा ब्लॉग है या जो Article है ये हमने उठाया है। इसका एड्रेस भी आप दे सकते हो यहाँ पे, और उसके लिए आपको जो है address tag का यूज़ करना पड़ेगा। क्लास आप हटा दो बेशक, तो एड्रेस में आप दे दो कुछ भी, न्यू दिल्ली इंडिया, ठीक है। ये देखिए आ गया, आपने ये Article लिख दिया अलग से, ठीक है। इस Article जिस तरीके से अलग से सेक्शन और ब्लॉक में डिवाइड हुआ उससे पता लग गया कि भाई हाँ ये Article किसी बंदे ने बनाया है, किसी बुक से है, तो आपने बता दिया कि भाई ये रेफरेंस दे दिया इस बुक से, इस बंदे की इस बुक से हमने ये Article उठाया है और उसका एड्रेस ये है। तो ये था दोस्तों आज का अपना टॉपिक Article राइटिंग के बारे में। जो टॉपिक था उसका नाम था quotation एंड citation. आशा करता हूँ आपको टॉपिक समझ में आया होगा और उम्मीद रखता हूँ कि आप टॉपिक ज़रूर प्रैक्टिकली ट्राई करेंगे। मिलते हैं नए टॉपिक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.